हेलो नमस्कार दोस्तों, फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस नई वीडियो में। मैं हूं राजकुमार और आप देख रहे हैं rightguide यूट्यूब चैनल। बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। mukhyamantrikanyautthanyojna स्नातक पास करने पर जो पचास हज़ार रुपये मिलती है, उन सभी लोगों का यहाँ तीन दिसंबर से Online start होना शुरू हो गया है, जो कि तीन दिसंबर से ऑनलाइन शुरू हो जाएगा। आप इसका आवेदन कर पाएंगे अगर आप स्नातक पास है। यह योजना सिर्फ लड़कियों के लिए होती है। आप किसी भी कैटेगरी से आते हैं, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी या किसी भी कैटेगरी से आते हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। बस बशर्ते आप गर्ल्स हो तभी आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। पता होगा आपको कि 2018 में योजना लॉन्च की गई थी, जो कि पच्चीस हज़ार रुपये की प्रोत्साहन राशि मिलती थी, लेकिन अब उसे बढ़ाकर यहाँ पे पचास हज़ार रुपये कर दी गई है। तो आप इसके लिए कैसे आवेदन करेंगे, मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। कौन कौन से document lagenge, कौन से सेशन के लिए लोग अप्लाई कर सकेंगे, मैं पूरी गाइडलाइन इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करता हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले बता दूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि आप किस सेशन के लिए यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। जो भी कैंडिडेट यानी कि छात्रा यानी कि गर्ल्स कि 2015 से 2018 सेशन है, उन सभी लोगों का जो अभी फॉर्म फिलअप नहीं हुआ है तो वो लोग भी आवेदन कर सकते हैं, या फिर 2016 से 19 हो या 2018 से 21 हो, वो सभी लोगों के लिए यहाँ पे पोर्टल खुला हुआ है, आप आवेदन कर सकेंगे तीन दिसंबर से। साथ ही साथ जो भी प्रोमोटेड छात्रा है, यानी कि जो भी प्रोमोटेड यानी फेल छात्रा है, अगर किसी भी सेशन उनका लेट हो गया है तो वो लोग भी आवेदन कर सकते हैं। मान लीजिए कि 2016 से 2019 सेशन था उनका, वो किसी ऑनर्स में प्रोमोटेड हो गए हैं या किसी सेशन में प्रोमोटेड हो गए हैं, तो उनका 2019 तक उनका ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हुआ, तो वो लोग 2020 में या 2021 में वो अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर पाए हैं। लेकिन, लेकिन उन लोगों का सेशन 2016 से 19 ही रहेगा। फॉर्म फिलअप करते समय सेशन 2016 से 19 ही डालेंगे और पासिंग ईयर में जो है कि 2000 अगर 20 में पास किए हैं तो 2020 डालेंगे, 21 में पास किए हैं तो 2021 डालेंगे, लेकिन जो आपका सेशन है वहीं रहेगा। पासिंग ईयर का वहाँ पे एक सेक्शन अलग से बना हुआ होता है, आप उसमें पासिंग ईयर अपना 2020 में या 2021 में किए हैं तो डाल देंगे। यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड कि ई कल्याण का पोर्टल यहाँ पे खुला हुआ है, जो कि इस पे आवेदन नहीं लिया जाएगा। इनका दूसरा वेबसाइट यहाँ पे लॉन्च किया गया है, इनका दूसरा पोर्टल लॉन्च किया गया है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं। मैं बता दूँ आपको, मेधा सॉफ्ट के पोर्टल से यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं हैज़ बीन शिफ्टेड। यहाँ पे मेधा पोर्टल के सॉफ्टवेयर यहाँ पे एजुकेशन डिपार्टमेंट के द्वारा इसी वेबसाइट से आप लोगों का आवेदन होगा। बात करें फ्रेंड्स यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स की, document आपको क्या क्या लगेंगे। document पे आपको यहाँ पे आपको यहाँ पे आपको इनकम सर्टिफिकेट बनवा लेना है, किसी भी लेवल पर बना होना चाहिए, आर ओ लेवल या सी ओ, कोई भी लेवल पे आपको यहाँ पे इनकम सर्टिफिकेट होना चाहिए। कास्ट सर्टिफिकेट बनवा लेंगे अगर आप O B C, S C, S T candidate हैं तो, और आपको यहाँ पे ओरिजिनल मार्कशीट होना चाहिए थर्ड पार्ट का, जो कि आपका फाइनल ग्रेजुएशन हो जाता है तो ओरिजिनल मार्कशीट मिलती है। तो ओरिजिनल मार्कशीट के साथ ही आप अप्लाई करेंगे। अगर आपको ओरिजिनल मार्कशीट नहीं मिला है तो आप अप्लाई नहीं करेंगे, आपका आवेदन यहाँ पर रद्द किया जाएगा। अगर आपको ओरिजिनल मार्कशीट मिला है तभी आप इसके लिए आवेदन करें, नेट वाला मार्कशीट से आप अप्लाई ना करें। इसको आप ध्यान में रखेंगे। आपको अपने नाम से एक पासबुक होना चाहिए, जो कि अपने नाम से अकाउंट होना चाहिए, वो केवाईसी होना चाहिए, केवाईसी डन होना चाहिए, यानी कि आधार कार्ड लिंक होना चाहिए। अगर आपका आधार कार्ड लिंक नहीं है तो आप जाकर बैंक में अपना केवाईसी करवा लें और लिंक करवा लें। और अपना एक मोबाइल नंबर होना चाहिए, ईमेल आईडी होना चाहिए, सिग्नेचर होना चाहिए और फ़ोटो लगेगा। ये इतना document लगेगा आपको, ज़्यादा document इसमें नहीं मांगे जाते हैं, आपको इतना ही document लगेंगे। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि दूसरे पोर्टल पर लेने का कारण है फ्रेंड्स कि जो भी कैंडिडेट पहले अप्लाई करते तो उन लोगों का यूनिवर्सिटी वेरिफिकेशन होता था, जो कि दो दो साल तीन तीन साल यूनिवर्सिटी वेरिफिकेशन में ही रह जाता था। तो उसको उसको देखते हुए यहाँ पे सरकार एक नए पोर्टल की लॉन्च की हुई है, जो कि यहाँ पे यूनिवर्सिटी वेरिफिकेशन का कोई भी झंझट नहीं रहेगा, कोई भी document यहाँ पे सबमिट नहीं करना है फिजिकली। आप आशा करता हूँ कि फ्रेंड्स ये जानकारी आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।